दोस्तों नमस्कार। वर्तमान लोकसभा में एक बात यह अच्छी नजर आ रही है कि सरकार के साथ साथ विपक्ष भी खूब सक्रिय नजर आ रहा है। पिछली दो लोकसभा में चूंकि औपचारिक रूप से कोई नेता विपक्ष में नहीं था, नेता प्रतिपक्ष न होने से विपक्ष की प्रभावी भूमिका भी नहीं दिख रही थी। संसद का मानसून सत्र इस बात के लिए खास तौर पर याद किया जाएगा कि इस दौरान कई बार ऐसा देखने को मिला कि लोकसभा में स्पीकर ओम बिरला और Rajya Sabha में सभापति Jagdeep Dhankar से विपक्षी सदस्यों ने जानबूझकर उलझने का प्रयास किया। दोनों सदनों के सभापतियों पर विपक्ष ने तमाम तरह के आक्षेप लगाए, कई तरह के हथकंडे अपनाए। संभवतः ऐसा इसीलिए किया गया ताकि आसन की निष्पक्षता को संदेह के कटघरे में खड़ा किया जा सके। खास बात यह है कि विपक्षी सदस्यों ने सदन की सदस्यता की शपथ लेते समय संविधान की प्रति हाथ में ले रखी थी, लेकिन उसी संविधान के नियमों से बनी संसद के संचालन की नियम पुस्तिका में लिखे निर्देशों का पालन करने में वो कोताही बरतते हैं। ताज़ा मामला samajwadi party की सांसद Jaya Bachchan का है, जिन्होंने Rajya Sabha के सभापति Jagdeep Dhankar को नाहक ही विवाद में घसीटा और गलत परंपरा कायम की। इस बात के सत्र के दौरान दोनों सदनों की कार्रवाई पर गौर करेंगे तो ऐसा लगेगा कि सरकार को छोड़कर विपक्ष अब लोकसभा स्पीकर और Rajya Sabha सभापति सीधे भिड़ते रहने की रणनीति पर चल रहा है। इसके अलावा इस बार यह भी देखने को मिला कि विभिन्न विधेयकों पर चर्चा के दौरान एक दूसरे पर हमला कर रहे पक्ष विपक्ष के नेता मूल मुद्दों और समस्याओं पर ध्यान केंद्रित नहीं कर रहे थे। नेताओं के संबोधन में सुर्खियों में आने लायक और उनके भाषणों को वायरल करने लायक सामग्री तो थी, लेकिन देश की वर्तमान समस्याओं का हल सुझाने या भविष्य की ज़रूरतों को पूरा करने वाले सुझावों का नितांत अभाव था। देखा जाए तो संसद की कार्रवाई के संचालन पर देश का करोड़ों रुपया खर्च होता है, इसलिए सांसदों को चाहिए कि वह सिर्फ अपने राजनीतिक प्रभुत्व को बढ़ाने पर ध्यान देने की बजाय जनहित के मुद्दे को उठाने और जनता की समस्याओं का हल निकलवाने को प्राथमिकता दें। हालांकि वर्तमान लोकसभा में एक बात यह अच्छी नज़र आ रही है कि सरकार के साथ साथ विपक्ष भी खूब सक्रिय है। विपक्ष दो लोकसभा में चूंकि औपचारिक रूप से कोई नेता प्रतिपक्ष नहीं था, इसलिए विपक्ष प्रभावी भूमिका में नहीं दिख रहा था। उस समय संसद में बिना बहस के ही कई अहम विधेयक पारित हो रहे थे, लेकिन अब लोकसभा में विपक्ष का नेता बनने के बाद से राहुल गांधी जिस तरह जनहित के मुद्दों को प्रभावी ढंग से उठा रहे हैं, उससे सरकार अपने मन मुताबिक काम नहीं कर पा रही है। वैसे यह अच्छी बात है कि अब जिन विधेयकों पर आम राय नहीं बन रही है, उन्हें संयुक्त संसदीय समिति को भेजा जा रहा है। गौरतलब है कि पिछली लोकसभा में ऐसा देखने को नहीं मिलता था, लेकिन इस बार विपक्ष की सीटों की संख्या बढ़ने से उसकी ताकत भी बढ़ी है, इसलिए विपक्ष Rajya Sabha सभापति से भिड़ने लगा है। लेकिन ताकत बढ़ने पर विपक्ष को इसका दुरुपयोग करने के बजाय इस ताकत का सदुपयोग करना चाहिए। जनता से जुड़े सवालों को उठाना चाहिए, जिससे क्षेत्र की जनता भी जाने कि जिसे हमने संसद में भेजा है वह जनता से जुड़े मुद्दे उठाता है। जो सांसद ज़्यादातर जनता के बीच रहेगा, उसके पास मुद्दों की कमी नहीं रहेगी। वह अपनी बात को संसद में और प्रभावी ढंग से रख सकता है। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ, नई खबरों के साथ। तब तक आप स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें, खुश रहें। धन्यवाद।